Hello Dear Friends, Welcome to our channel Greece Architecture Dear Friends, कैसे हैं आप सब? उमीद करता हूँ, आप सब अच्छे होंगे तो Dear Friends, आज हम आप से डिस्कस करेंगे बहुती सांदार प्लानिंग के बारे में जिसका साइज 18 फिट वाई, 70 फिट है तो Dear Friends, इसको हमने टूबी अज के विद कार पार्किंग प्लान के हुआ है Dear Friends, जो लोग सिकायत करते हैं कि 18 फिट वाई, 70 फिट में एक गली टाइप घर बन जाता है, अच्छा घर नहीं बनता तो उनके लिए चेलेंज है इस वाले वीडियो में कि उनके लिए ऐसा बिलकुल भी नहीं मिलेगा और ये पुरा खुला एरिया रहेगा गली टाइप ये बिलकुल भी नहीं रहेगा तो Dear Friends, इस प्लान को हमने सुमिजजी के लिए प्लान किया हुआ है और इसके कॉलम लियाउट के बारे में भी आपसे डिसकस करेंगे इसमें कितने साइज के कॉलम और कितने mm का सर्यास में लगेगा तो Dear Friends, वीडियो को सुरू से लेके अंतक देखते रहेगा और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर किलिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप सब्सक्राइब नहीं करना चाहते हैं तो Dear Friends, आप वीडियो को लाइक तो करी सकते हैं तो Dear Friends, यहाँ से आप देखेंगे प्रपर्टी के वन साइड रोड है और थ्री अदर साइड अदर लोगों की प्रपर्टी हैं लेफ्ट और राइट वाला वाल हमने साड़े चार इंच में लिया हुआ है और बेक साइड वाल भी हमने साड़े चार इंच में लिया हुआ है क्योंकि property के three other side already construction हुआ पढ़ा है तो dear friends यहां से आप देखेंगे यह हमने 9 fit चोड़ी entry दी हुई है काफी बड़े size की entry है entry करते ही हमने पूरा solar fit का space छोड़ रखा है जो कि हमारा staircase और parking के लिए रहेगा तो यहां आप solar fit लंबाई में कोई सी भी कार आसानी से park कर सकते हैं उसके बाद हमारा staircase यहां से first floor के लिए जाएगा और यह हमारा 3 fit चोड़ा staircase रहेगा staircase के नीचे एक हमने common toilet भी plan किया हुआ है जो कि 4 fit वाई 8 fit का रहेगा और यहां तक आप अपनी 2-3 bike आसानी से park कर सकते हैं किसी भी size की बाद आप देखेंगे यहां से हमारी entry होती है 4 fit चोड़ी यह हमारी entry है घर में अंदर जाने के लिए जैसे ही आप entry करते हैं तो सबसे पहले हमने friends living hall plan क्या हुआ है तो living hall का size 17 fit 3 inch वाई 15 fit 7 inch रहेगा यह आप देखेंगे काफी big size का living hall है और इसमें यह sitting रहेगा यह TV unit रहेगा फिर आप यहां देखेंगे living hall से यह हमने open arch दे रखा है open arch से जैसे ही आप entry करते हैं तो यहां हमने kitchen और dining lobby area और temple के लिए space दिया है तो यहां आप देखेंगे इस एड़ हमारा kitchen रहेगा 7 fit वाई 8 fit 3 inch का यह हमारा kitchen है जिसमें की यह हमारा platform है U-type और यहां इसका window है ventilation के लिए और यहां आप देखेंगे kitchen के just bagel में यह हमने open area छोड़ रखा है और इसमें हमारा gel रहेगा OTS रहेगा 7 fit वाई 2 fit 7 inch का यह हमारा space है तो यहां से आपके dining lobby area का kitchen का properly ventilation रहेगा और center में जो अपना suffocation रहता है गरका वो यहां आपके लिए बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा इस corner में आप देखेंगे यह हमने temple के लिए space छोड़ रखा है जो कि हमारा 3 fit वाई 3 fit का temple के लिए space रहेगा यह हमारा dining table रहेगा जो कि six-seater है यहां से आप entry करेंगे तो यह हमारा 4 fit साड़े दस इंचोड़ा लगवा 5 fit का पैसेज है और इस पैसेज से आप entry करते हैं तो यह हमारा 12 fit वाई 15 fit का bedroom है काफी बड़े size का bedroom आपके लिए यहां डिजन किया गया है यह हमारा bed रहेगा इसमें यह tv unit का point और इस तरह हमने wardrobe दिया है शामा रखने के लिए two-seater इसमें हमने यह sofa भी डाल रखें यहां आप देखेंगे इसके ventilation के लिए window दिया है और यहां एक gate दिया है इस gate से जस्ट आप पीछे जाएंगे तो यह हमारा OTS area लिए रहेगा पांच फिट साथ इंच वाई तीन फिट दस इंच का इस OTS area से आप anti करेंगे तो सबसे लास्ट में हमारा corner में toilet रहेगा जो कि दो bedroom के लिए common toilet है और इस toilet में हमारे दो gate रहेगे पहला gate इस वाले bedroom के लिए है यहां से दूसरा gate यह direct bedroom से connected रहेगा तो जिसमें यह toilet seat यह हमारा hand wash के लिए wash basin और यह हमारा सावर रहेगा यहां इस पैसे से आप देखेंगे पूरा पांच फिट का पैसेज है और इस पैसे से आप anti करते हैं तो यहां सबसे last में हमारा bedroom रहेगा 11 फिट 3 इंच वाई 10 फिट 3 इंच का तो friends यह इसका window रहेगा यहां door हमारे toilet का रहे हैं और यह हमारा TV unit है तो dear friends आप देख रहे थे कि इसमें बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं है कि आपको खुला खुला नजर ना आए पूरा घर खुला हुआ है 18 फिट भाई 70 फिट में अब dear friends बात करते हैं इसके column layout के बारे में तो यह हमने 12 इंच भाई 18 इंच केस में हैं हमने column दिये हुए है जिसमें की हमारा 8 सरिया रहेगा और वो भी 16 mm का तो यहां आप देख सकते हैं सीधे सीधे हमारे column है और सीधे सीधे इस पर beam पड़ 8 सरिया का या फिर 10 सरिया का तो उम्मीद करता हूँ आपके लिए यह planning अच्छा लगा होगा आप इसका screenshot लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं और अपने घर के साफसे इसका construction भी आप आसानी से करा सकते हैं अपने according कोई modification आप इसमें चाहते हैं तो dear friends हमें call करें what's up करें thank thank you for watching मिलते हैं next video में तब तक के लिए जय हिन